इस वीडियो में हम बात करेंगे माता रानी के कुल शक्तिपीठ। तो नंबर वन पर आती है हिंगलाज। हिंगुला या हिंगलाज शक्तिपीठ जो कराची से 125 किलोमीटर उत्तर पूर्व में स्थित है, जहां माता का ब्रह्मरंध्र यानी सिर गिरा था। इसकी शक्ति कोटरी है और भैरव को भीमलोचन कहते हैं। दूसरा है सरकरे करवीर, पाकिस्तान में कराची के सुकर स्टेशन के निकट स्थित है सरकरे शक्तिपीठ, जहां माता की आंख गिरी थी। इसकी शक्ति महिषासुर मर्दिनी और भैरव को क्रोधित कहते हैं। तीसरे नंबर पर आती हैं माता सुगंधा सुनंदा। बांग्लादेश के शिकारपुर में बरिसल से 20 किलोमीटर दूर सोद नदी के किनारे स्थित है माँ सुगंध, जहाँ माता की नासिका गिरी थी। इसकी शक्ति है सुनंदा और भैरव को त्र्यंबक कहते हैं। चौथे नंबर है कश्मीर महामाया। भारत के कश्मीर के पहलगांव के निकट माता का कंठ गिरा था। इसकी शक्ति है महामाया और भैरव को त्रिसंध्येश्वर कहते हैं। उसके बाद आती है पाँचवें नंबर पर ज्वालामुखी सिद्धिदा अंबिका। भारत के हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में माता की जीभ गिरी थी, जो ज्वाला जी स्थान कहते हैं। इसकी शक्ति है सिद्धिदा या अंबिका और भैरव को उन्मत्त कहते हैं। छठवें नंबर की बात करें तो छठवें नंबर पर आती हैं जालंधर त्रिपुर मालिनी। पंजाब के जालंधर में छावनी स्टेशन के निकट देवी तालाब, जहां माता का बायां वक्ष स्तन गिरा था। इसकी शक्ति है त्रिपुर मालिनी और भैरव को भीषण कहते हैं। सातवें नंबर पर आते हैं वैद्यनाथ जयदुर्गा। झारखंड के देवघर में स्थित वैद्यनाथ धाम, जहां माता का हृदय गिरा था। इनकी शक्ति है जयदुर्गा और भैरव को वैद्यनाथ कहते हैं। अब आठवें नंबर पर आते हैं नेपाल महामाया। नेपाल में पशुपतिनाथ मंदिर के निकट स्थित हैं गुजरेश्वरी माता, जहां माता के दोनों घुटने यानी जानू गिरे थे। इसकी शक्ति है महिषिरा और भैरव को कपाली कहते हैं। महिषरी मतलब महामाया। नौवें नंबर पर आती हैं मानस दक्षायणी। तिब्बत स्थित कैलाश मानसरोवर के मानसा के निकट एक पाषाण शिला पर माता का दायां हाथ गिरा था। इनकी शक्ति है दाक्षायणी और भैरव अमर हैं। उसके बाद आते हैं दसवें नंबर पर ब्रजा ब्रजा क्षेत्र। भारतीय प्रदेश उड़ीसा के ब्राज में उत्कल स्थित, जहां माता की नाभि गिरी थी। इसकी शक्ति है बिमला और भैरव को जगन्नाथ कहते हैं। ग्यारहवें नंबर पर आती हैं गंडक और गंडकी। नेपाल में गंडकी नदी के तट पर पोखरा नामक स्थान पर स्थित मुक्तिनाथ धाम, जहां माता का मस्तिष्क या गंड स्थल अर्थात कनपटी गिरी थी। इनकी शक्ति है गंडकी चंडकी और भैरव चक्रपाणी है। बारहवें नंबर की बात करें बहुला चंडिका। भारतीय प्रदेश पश्चिम बंगाल के बर्धमान जिला से आठ किलोमीटर दूर कटुआ केतुग्राम के निकट अजय नदी तट पर स्थित बाहुल स्थान पर माता का बायां हाथ गिरा था। इनकी शक्ति देवी बाहुला और भैरव को भीरू कहते हैं। तेरहवें नंबर पर उज्जैनी मांगल्य चंडिका जी हैं। भारतीय प्रदेश पश्चिम बंगाल के बर्धमान जिले से 16 किलोमीटर दूर गुस्कुर स्टेशन से उज्जैनी नामक स्थान पर माता की दाईं कलाई गिरी थी। इनकी शक्ति मंगल चंद्रिका और भैरव को कपिलांबर कहते हैं। चौदहवें नंबर पर है त्रिपुरा त्रिपुर सुंदरी। भारतीय राज्य त्रिपुरा के उदयपुर के निकट राधा किशोरपुर गांव में मातावाड़ी पर्वत शिखर पर माता का दायां पैर गिरा था। इनकी शक्ति है त्रिपुर सुंदरी और भैरव को त्रिपुरेश कहते हैं। पंद्रहवें नंबर पर आती हैं चट्टल भवानी। बांग्लादेश के चटगांव जिला के सीताकुंड स्टेशन के निकट चंद्रनाथ पर्वत शिखर पर छत्राल में माता की दाईं भुजा गिरी थी। इनकी शक्ति भवानी और भैरव को चंद्रशेखर कहते हैं। सोलहवें नंबर पर आती हैं त्रिस्त्रोत्रा भ्रामरी। भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी के बोड़ा मंडल के सालवाड़ी ग्राम स्थित त्रिस्त्रोत स्थान पर माता का बायां पैर गिरा था। इनकी शक्ति भ्रामरी और भैरव को अंबर और भैरवेश्वर कहते हैं। सत्रहवें नंबर पर आती हैं कामगिरी कामाख्या। भारतीय राज्य असम के गुवाहाटी जिले के कामगिरी क्षेत्र में स्थित नीलांचल पर्वत के कामाख्या स्थान पर माता का योनि भाग गिरा था। इनकी शक्ति है कामाख्या और भैरव को उमानंद कहते हैं। अठारहवें नंबर पर हैं प्रयाग ललिता। भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद शहर के संगम तट पर माता की हाथ की उंगली गिरी थी। इसकी शक्ति है ललिता और भैरव को भव कहते हैं। उन्नीसवें नंबर पर आती हैं जयंती शक्तिपीठ। बांग्लादेश के सिलहट जिले के जयंतिया परगना के भोरभोग गांव कालाजोर के खांसी पर्वत पर जयंती मंदिर, जहां माता की बाईं जांघ गिरी थी। इनकी शक्ति जयंती और भैरव को क्रमदीश्वर कहते हैं। बीसवें नंबर पर योगाध्या भूतधात्री। पश्चिम बंगाल के वर्तमान जिले के खीरग्राम स्थित जुगाड्या स्थान पर माता के दाएं पैर का अंगूठा गिरा था। इनकी शक्ति है भूतधात्री और भैरव को क्षीर खंडक कहते हैं। इक्कीसवें नंबर पर कालीपीठ कालिका। कुल कलकत्ता के कालीघाट में माता के बाएं पैर का अंगूठा गिरा था। इनकी शक्ति है कालिका और भैरव को नकुशील कहते हैं। बाईसवें नंबर पर आती हैं किरीट बिमला शक्तिपीठ। पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिला के लालबाग कोर्ट रोड स्टेशन के किरीट कोट ग्राम के पास माता का मुकुट गिरा था। इसकी शक्ति है बिमला और भैरव को सर्वत्र कहते हैं। तेईसवें नंबर पर आती हैं वाराणसी विशालाक्षी। उत्तर प्रदेश के काशी में मणिकर्णिक घाट पर माता के कान के मणि जड़ित कुंडल गिरे थे। इनकी शक्ति है विशालाक्षी, मणिकर्णी और भैरव को काल भैरव कहते हैं। चौबीसवें नंबर पर आती हैं कन्याश्रम सर्वाणी शक्तिपीठ। तमिलनाडु के कन्याकुमारी में स्थित है। यह शक्तिपीठ एक छोटे से टापू पर स्थित है। कन्याश्रम में माता का पृष्ठ भाग गिरा था। इनकी शक्ति है सर्वाणी और भैरव को निमिष कहते हैं। पच्चीसवें नंबर पर कुरुक्षेत्र सावित्री। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में माता की एड़ी यानी गुल्फ गिरी थी। इनकी जो शक्ति है वो सावित्री और भैरव हैं स्थाणु। अब बात करते हैं हम छब्बीसवें नंबर पर आती हैं मणिक देविक गायत्री। अजमेर के निकट पुष्कर के मणिबंध स्थान के गायत्री पर्वत पर दो मणिबंध गिरे थे। इनकी शक्ति है गायत्री और भैरव को सर्वानंद कहते हैं। सत्ताईसवें नंबर की बात करें तो सत्ताईसवें नंबर पर आते हैं श्री शैल महालक्ष्मी। बांग्लादेश के सिलहट जिले के उत्तर पूर्व में जैनपुर गांव के पास शैल नामक स्थान पर माता का गला यानी ग्रीवा गिरा थी।
इसकी शक्ति है महालक्ष्मी और भैरव को शंबरानंद कहते हैं। अट्ठाईसवें नंबर कांची देवगर्भा पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिला के भोलारपुर स्टेशन के उत्तर पूर्व स्थित कोपई नदी तट पर कांची नामक स्थान पर माता की अस्थि गिरी थी। इनकी शक्ति है देवगर्भा और भैरव को रुरु कहते हैं। उनतीसवें नंबर पर कालमाधव देवी काली। मध्य प्रदेश के अमरकंटक के कालमाधव स्थित सोन नदी तट के पास माता का बायां नितंब गिरा था, जहां एक गुफा है। इनकी शक्ति है काली और भैरव को असीतांग कहते हैं। अब बात करते हैं हम तीसवें नंबर पर आती हैं स्वर्णदेव नर्मदा स्वर्णाक्षी शक्तिपीठ। मध्य प्रदेश के अमरकंटक स्थित नर्मदा के उद्गम पर स्वर्णदेश स्थान पर माता का दायां नितंब गिरा था। इनकी शक्ति है नर्मदा और भैरव को भद्रसेन कहते हैं। इकतीसवें नंबर पर है रामगिरी शिवानी शक्तिपीठ। उत्तर प्रदेश के झांसी मणकपुर रेलवे स्टेशन चित्रकूट के पास रामगिरी स्थान पर माता का दायां वक्ष गिरा था। इनकी शक्ति है शिवानी और भैरव को चंड कहते हैं। बत्तीसवें नंबर पर आते हैं वृंदावन उमा शक्तिपीठ। उत्तर प्रदेश के मथुरा के निकट वृंदावन के भूतेश्वर स्थान पर माता के गुच्छ और चूड़ामणि गिरे थे। इनकी शक्ति है उमा और भैरव को भूतेश कहते हैं। तैंतीसवें नंबर पर सुचि नारायणी शक्तिपीठ। तमिलनाडु के कन्याकुमारी तिरुवनंतपुरम मार्ग पर सुचि तीर्थ शिव मंदिर है, जहां पर माता के ऊपरी दंत गिरे थे। इनकी शक्ति है नारायणी और भैरव को संहार कहते हैं। चौंतीसवें नंबर पर आती हैं पंचसागर बाराही शक्तिपीठ। पंचसागर में माता के निचले दंत मतलब नीचे के दांत गिरे थे। इनकी शक्ति है बाराही और भैरव को महारुद्र कहते हैं। पैंतीसवें नंबर की बात करें तो पैंतीसवें नंबर पर आती हैं करतोया तट अपर्णा शक्तिपीठ। बांग्लादेश के शेरपुर बागुरा स्टेशन से 28 किलोमीटर दूर भवानीपुर गांव के पार करतोया तट स्थान पर माता की पायल गिरी थी। इनकी शक्ति अपर्ण और भैरव को वामन कहते हैं। छत्तीसवें नंबर पर है श्री पर्वत श्री सुंदरी शक्तिपीठ। कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र के पर्वत पर माता के दाएं पैर की पायल गिरी थी। इनकी शक्ति है श्री सुंदरी और भैरव को सुंदरानंद कहते हैं। सैंतीसवें नंबर पर है विभास कपालिनी शक्तिपीठ। पश्चिम बंगाल के जिला पूर्वी मेदिनीपुर के पास तामलुक स्थित विभास स्थान पर माता की बाईं एड़ी गिरी थी। इनकी शक्ति है कपालिनी और भैरव को सर्वानंद कहते हैं। अड़तीसवें नंबर की बात करें तो अड़तीसवें नंबर पर आते हैं प्रभास चंद्रभागा शक्तिपीठ। गुजरात के जूनागढ़ जिले में स्थित सोमनाथ मंदिर के निकट वेरावल स्टेशन से चार किलोमीटर दूर प्रभास क्षेत्र में माता का उदर गिरा था। इनकी शक्ति है चंद्रभागा और भैरव को वक्रतुंड कहते हैं। उनतालीसवें नंबर पर भैरव पर्वत अवंती शक्तिपीठ है। मध्य प्रदेश के उज्जैन नगर में क्षिप्रा नदी के तट पर भैरव पर्वत पर माता के ओष्ठ गिरे थे। इनकी शक्ति है अवंती और भैरव को लंबकर्ण कहते हैं। चालीसवें नंबर पर आते हैं जनस्थान भ्रामरी शक्तिपीठ। महाराष्ट्र के नासिक नगर स्थित गोदावरी नदी घाटी स्थित जनस्थान पर माता की ठोड़ी गिरी थी। इनकी शक्ति है भ्रामरी और भैरव को विकृताक्ष कहते हैं। इकतालीसवें नंबर की बात करें सर्वशैल स्थान शक्तिपीठ। आंध्र प्रदेश के राजामुंद्री क्षेत्र स्थित गोदावरी नदी के तट पर कोटिलिंगेश्वर मंदिर के पास सर्वशैल स्थान पर माता के वाम गाल गिरे थे। इनकी शक्ति है राकनी और भैरव को वत्सनाभम कहते हैं। बयालीसवें नंबर पर आते हैं गोदावरी तीर शक्तिपीठ। यहाँ माता के दक्षिण गंड गिरे थे। इनकी शक्ति है विश्वेश्वरी और भैरव को दंडपाणी कहते हैं। अब बात करते हैं हम तैंतालीसवें नंबर पर। तैंतालीसवें नंबर पर आते हैं रत्नावली कुमारी शक्तिपीठ। बंगाल के हुगली जिले के खाना कुल कृष्णा नगर मार्ग पर रत्नावली स्थित रत्नाकर नदी के तट पर माता का दायां स्कंद गिरा था। इनकी शक्ति कुमारी और भैरव को शिव कहते हैं। चवालीसवें नंबर पर आती हैं मिथिला उमा शक्तिपीठ। भारत नेपाल सीमा पर जनकपुर रेलवे स्टेशन के निकट मिथिला के माता का बायां स्कंद गिरा था। इनकी शक्ति है उमा और भैरव को महोदर कहते हैं। पैंतालीसवें नंबर पर नलहाटी कालिका तारापीठ शक्तिपीठ है। पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले के नलहाटी स्टेशन के निकट नलहाटी में माता के पैर की हड्डी गिरी थी। इनकी शक्ति है कालिका देवी और भैरव को योगेश कहते हैं। छियालीसवें नंबर पर है कर्नाट जयदुर्गा शक्तिपीठ। कर्नाट में माता के दोनों कान गिरे थे। इनकी शक्ति है जयदुर्गा और भैरव को अभीरू कहते हैं। कई जगह बताया गया है कि माता के इक्यावन शक्तिपीठ है, लेकिन तिरपन शक्तिपीठ है। मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा। सैंतालीसवें नंबर पर वक्रेश्वर महिषमर्दिनी शक्तिपीठ। पश्चिम बंगाल के बीरभूमि जिले के दुबराजपुर स्टेशन से सात किलोमीटर दूर वक्रेश्वर में पापहर नदी के तट पर माता का भूमध्य यानी मन गिरा था। इनकी शक्ति है महिषमर्दिनी और भैरव को वक्रनाथ कहते हैं। और उसके बाद है यशोर यशोरेश्वरी शक्तिपीठ। बांग्लादेश के खुलना जिला के ईश्वरीपुर के स्थान यशोर पर माता के हाथ और पैर गिरे थे। इनकी शक्ति है यशोरेश्वरी और भैरव को चंड कहते हैं। उनचासवें नंबर पर है अट्टहास फुल्लरा शक्तिपीठ। पश्चिम बंगला के लाभपुर स्टेशन से दो किलोमीटर दूर अट्टहास स्थान पर माता के ओष्ठ गिरे थे। इनकी शक्ति है फुल्लरा और भैरव को विश्वेश कहते हैं। पचासवें नंबर पर नाम आता है नंदीपुर नंदिनी शक्तिपीठ। पश्चिम बंगला के बीरभूम जिले के सेंधिया रेलवे स्टेशन नंदीपुर स्थित चार दीवारी में बरगद के वृक्ष के समीप माता का गले का हार गिरा था। इनकी शक्ति है नंदिनी और भैरव को नंदिकेश्वर कहते हैं। इक्यावन लंका इंद्राक्षी शक्तिपीठ। श्रीलंका में संभवतः त्रिलोकमाली में माता की पायल गिरी थी। त्रिकोमाली में प्रसिद्ध त्रिकोणेश्वर मंदिर के निकट। इनकी शक्ति है इंद्राक्षी और भैरव को राक्षसेश्वर कहते हैं। बावन है विराट अंबिका शक्तिपीठ। विराट में पैर की अंगुली गिरी थी। इनकी शक्ति है अंबिका और भैरव को अमृत कहते हैं। उसके बाद करते हैं जो आखिरी शक्तिपीठ है। आखिरी शक्तिपीठ का नाम है तिरपनवें नंबर पर मगध सर्वानंद करी शक्तिपीठ। मगध में दाएं पैर की जंगा गिरी थी। इनकी शक्ति है सर्वानंद करी और भैरव को व्योमकेश कहते हैं। तो दोस्तों ये थे माता के तिरपन शक्तिपीठ। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।